नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में। दोस्तों दोस्तों आज मैं class 12th physics का बहुत ही vvi objective question लाया हूं। दोस्तों 2022 के एग्जाम के लिए दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों 2022 के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ दोस्तों आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और दोस्तों सभी क्वेश्चन को आप लोग बेहतर तरीके से याद करते जाइए। दोस्तों आपका एग्जाम में एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। दोस्तों Physics का है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग वीडियो, वीडियो में जितना भी क्वेश्चन है प्लीज़ आप लोग सभी क्वेश्चन को याद करते जाइए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन दोस्तों, प्रकाश के अपवर्तन का नियम कौन दिया था? दोस्तों प्रकाश के अपवर्तन का नियम कौन दिया था? तो दोस्तों बताइए। इसका ए नंबर ऑप्शन कहता है फैराडे, ऑप्शन नंबर बी कहता है न्यूटन, ऑप्शन नंबर सी कहता है कूलम, ऑप्शन नंबर डी कहता है स्नेल। तो दोस्तों प्रकाश के अपवर्तन का नियम कौन दिया था? तो स्नेल ने दिया था। ऑप्शन नंबर दोस्तों इसका डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा स्नेल, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। अगला नंबर प्रश्न देख लेते हैं। अगला नंबर प्रश्न कहता है दोस्तों, एक स्थिर आवेश उत्पन्न कर सकता है। एक स्थिर आवेश उत्पन्न कर सकता है, बताइए दोस्तों, एक स्थिर आवेश उत्पन्न कर सकता है। तो दोस्तों वह केवल, केवल विद्युतीय क्षेत्र उत्पन्न कर सकता है। ऑप्शन नंबर दोस्तों ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, वह केवल वि-, केवल विद्युतीय क्षेत्र उत्पन्न कर सकता है। एक स्थिर आवेश उत्पन्न कर सकता है केवल विद्युतीय क्षेत्र। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर दो-, प्रश्न नंबर दोस्तों तीसरा है दोस्तों, प्रकाश किस प्रकार का तरंग होता है? दोस्तों प्रकाश किस प्रकार का तरंग होता है? प्रकाश किस प्रकार का तरंग होता है? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर दोस्तों ए इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुप्रस्थ तरंग, ठीक है। प्रकाश किस प्रकार का तरंग होता है? अनुप्रस्थ तरंग। प्लीज़ दोस्तों आप लब, आप सभी क्वेश्चन को याद करते जाइए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट सभी क्वेश्चन है 2022 के एग्जाम के लिए। प्लीज़ दोस्तों आप लोग सभी क्वेश्चन को याद करते जाइए, ठीक है। तो अगला प्रश्न आपका कहता है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चार है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है। इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है, इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है दोस्तों, तो इसका ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दोस्तों बी, एक दशमलव छः गुने दस की घात माइनस उन्नीस कूलम, ठीक है। ऑप्शन नंबर दोस्तों बीस का राइट आंसर हो जाएगा एक दशमलव छः गुने दस की घात माइनस उन्नीस कूलम। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। आपका अगला प्रश्न है दोस्तों, धातुओं का परावैद्युतांक होता है। दोस्तों धातुओं का परावैद्युतांक होता है, बहुत ही विविया है दोस्तों, धातुओं का परावैद्युतांक होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दोस्तों सी अनंत, ठीक है, अनंत इसका राइट आंसर हो जाएगा। धातुओं का परावैद्युतांक होता है अनंत। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं। प्लीज़ दोस्तों आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो सबसे पहले लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर जो भी आए हैं तो लाल रंग का जो सब्सक्राइब बड़ा बटन दिख रहा होगा, प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, ताकि दोस्तों इस चैनल पर जो भी वीडियो डाल डालेंगे दोस्तों सबसे पहले आप तक पहुंचेगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है ध्वनि किस प्रकार का तरंग है? ध्वनि किस प्रकार का तरंग है? तो दोस्तों ध्वनि किस प्रकार का तरंग है बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अनुदैर्ध्य तरंग, ठीक है। ऑप्शन नंबर तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुदैर्ध्य तरंग, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं तो आपका अगला प्रश्न कहता है क्वेश्चन नंबर सात कहता है कांच का अपवर्तनांक कितना होता है? दोस्तों कांच का कांच का अपवर्तनांक कितना होता है? कांच का अपवर्तनांक कितना होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एक दशमलव पाँच, ठीक है, एक दशमलव पाँच। प्लीज़ दोस्तों आप लोग सभी क्वेश्चन को याद करते जाइए, ठीक है, याद करते जाइए दोस्तों, आप लोगों का एग्जाम निकट आ चुका है। प्लीज़ दोस्तों जितना भी क्वेश्चन बनाता हूँ प्लीज़ आप सभी लोग क्वेश्चन को याद करते जाइए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ कहता है संधारित्र के समांतर समायोजन में जो राशि प्रत्येक संधारित्र के लिए समान रहती है वह है। दोस्तों संधारित्र के समांतर समायोजन में जो राशि पर, जो राशि प्रत्येक संधारित्र के लिए समान रहती है वह है, तो दोस्तों वह विभवांतर है। ऑप्शन नंबर दोस्तों सी इसका राइट आंसर हो जाएगा विभवांतर, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। आपका अगला प्रश्न कहता है क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है बर्फ का बर्फ का अपवर्तनांक कितना होता है? दोस्तों बर्फ का अपवर्तनांक कितना होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक दशमलव थ्री वन, ठीक है, एक दशमलव तीन एक, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं तो दोस्तों आपका अगला प्रश्न है और दोस्तों बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, विद्युत धारिता का विमीय सूत्र होता है। विद्युत धारिता का विमीय सूत्र होता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दोस्तों ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा M inverse L inverse square T पर पावर फोर ए स्क्वायर, ठीक है। धारे विद्युत धारिता का विमीय सूत्र होता है तो M inverse L inverse square T पर पावर फोर ए स्क्वायर। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। तो आप लोग क्वेश्चन को याद करते जाइए। तो आप, आपका अगला प्रश्न कहता है दोस्तों हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है? हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है? तो दोस्तों इसका ए नंबर ऑप्शन कहता है एक दशमलव दो तीन, ऑप्शन नंबर बी कहता है दो दशमलव चार दो, ऑप्शन नंबर सी कहता है एक, ऑप्शन नंबर डी कहता है एक दशमलव सात छः। तो दोस्तों हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है? तो दोस्तों मैं इसका आंसर नहीं बताऊंगा, आप मेरे कमेंट बॉक्स में इसका अंतर आंसर बताइएगा, ठीक है। अगर आप जानते हैं तो इसका आंसर ज़रूर बताइएगा, इसका कौन सा आंसर राइट होगा। तो दोस्तों अगर नहीं जानते होंगे तो मैं दूसरे वीडियो में इसका आंसर बता दूंगा।
प्लीज़ दोस्तों आप जानते हैं तो प्लीज़ इसका आंसर ज़रूर बताइएगा। तो अगला प्रश्न देखते हैं, तो उसका आंसर ज़रूर बताइएगा दोस्तों कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन नंबर बारह कहता है दोस्तों, विद्युत आवेश के बीच लगने वाला बल दिया जाता है। दोस्तों विद्युत आवेश के बीच लगने वाला बल दिया जाता है, विद्युत आवेश के बीच लगने वाला बल दिया जाता है। तो दोस्तों विद्युत आवेश के बीच लगने वाला बल दिया जाता है दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दोस्तों बी, कूलाम के नियम से। ऑप्शन नंबर दोस्तों बीस का राइट आंसर हो जाएगा कूलाम के नियम से। विद्युत आवेश के बीच लगने वाला बल दिया जाता है कूलाम के नियम से। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न आपका कहता है दोस्तों, यदि अवतल दर्पण से बने प्रतिबिंब की ऊंचाई ए तथा बिंब की ऊंचाई यानी वस्तु की ऊंचाई बी है तो आवर्धन क्या होगा? यदि दोस्तों अवतल दर्पण से बने प्रतिबिंब की ऊंचाई ए तथा बिंब की ऊंचाई यानी वस्तु की ऊंचाई बी है तो आवर्धन क्या होगा दोस्तों? तो बताइए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आवर्धन बराबर सूत्र होता है दोस्तों प्रतिबिंब की ऊंचाई बट्टे वस्तु की वस्तु की ऊंचाई या बिंब की ऊंचाई। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आवर्धन बराबर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर दोस्तों इसका सी आंसर राइट हो जाएगा ए बाय बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर दोस्तों इसका सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा ए बाय बी। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपका कहता है टेफ्लॉन का परावैद्युतांक परावैद्युत स्थिरांक होता है। दोस्तों टेफ्लॉन का परावैद्युत स्थिरांक होता है, टेफ्लॉन का परावैद्युत स्थिरांक होता है। तो दोस्तों इसका आंसर बताइए दोस्तों। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों टेफ्लॉन का परावैद्युत स्थिरांक होता है। प्लीज आप लोग बताइए दोस्तों। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बताइए टेफ्लॉन का परावैद्युत स्थिरांक होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2.1। ठीक है, 2.1। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। आपका अगला प्रश्न कहता है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15 है, संधारित्र कितने प्रकार के होते हैं? दोस्तों संधारित्र कितने प्रकार के होते हैं यही बताना है दोस्तों। तो दोस्तों संधारित्र तीन प्रकार के होते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन प्रकार के। संधारित्र कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। आपका अगला प्रश्न कहता है दोस्तों, अगला प्रश्न है यदि प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो वह, दोस्तों यदि प्रकाश की किरण, यदि प्रकाश की किरण यदि प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है, तो दोस्तों इसका ऑप्शन मैं दिखा देता हूँ। इसका ऑप्शन है, हाँ, यदि पर, यदि प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती है तो दोस्तों वह इसका ए नंबर ऑप्शन कहता है अभिलंब से दूर हट जाती है, ऑप्शन नंबर बी कहता है अभिलंब की ओर मुड़ जाती है, ऑप्शन नंबर सी कहता है बिना विचलित हुए सीधे निकल जाती है, ऑप्शन नंबर डी कहता है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों प्रकाश जब सघन माध्यम से दोस्तों विरल माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब से दूर हट जाती है। ऑप्शन नंबर दोस्तों ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दोस्तों ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से दोस्तों विरल माध्यम में जाती है तो दोस्तों वो अभिलंब है दोस्तों अभिलंब से दूर हट जाती है। सघन माध्यम से जब भी विरल माध्यम में जाएगा दोस्तों तो अभिलंब से दूर हट जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो आपका अगला प्रश्न कहता है ट्रांसफार्मर एक युक्ति है जो, दोस्तों ट्रांसफार्मर एक युक्ति है जो, तो जो दोस्तों क्या करता है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एसी वोल्टता को बढ़ाती या घटाती है, ठीक है। ट्रांसफर एक युक्ति है जो एसी वोल्टता को बढ़ाती या घटाती है, ठीक है। याद कर लीजिए, ट्रांसफर एक ऐसी युक्ति है जो एसी वोल्टता को बढ़ाती या घटाती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है, अगला प्रश्न है विद्युत धारिता का मात्रक होगा। विद्युत धारिता का मात्रक क्या होता है दोस्तों? विद्युत धारिता का क्या मात्रक होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी फैराडे, ठीक है। विद्युत धारिता का ऐसा दोस्तों विद्युत धारिता का मात्रक होता है फैराडे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है दोस्तों आवेश का पृष्ठ घनत्व कितना होता है? आवेश का पृष्ठ घनत्व कितना होता है? आवेश का पृष्ठ घनत्व कितना होता है दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Q by A. आवेश का पृष्ठ घनत्व कितना होता है दोस्तों? Q by A, Q by A, ठीक है। आवेश का पृष्ठ घनत्व कितना होता है? Q by A. चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है दोस्तों क्वेश्चन नंबर बीस है, लेजर का आविष्कार कब हुआ था? लेजर का आविष्कार कब हुआ था दोस्तों? तो उन्नीस सौ साठ, साठ में हुआ था, ठीक है। और लेजर का आविष्कार कब हुआ था? 1960 में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। प्लीज दोस्तों आप लोग सभी क्वेश्चन को जरूर याद कीजिएगा। डिबाई किसका मात्रक है? डिबाई किसका मात्रक है दोस्तों? मैं कई वीडियो में बता चुका हूं दोस्तों, डिबाई कि, किसका मात्रक है? तो दोस्तों विद्युत द्विध्रुव का मात्रक है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का। ऑप्शन नंबर इसका सी नंबर राइट आंसर हो जाए, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है दोस्तों आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है। दोस्तों आदर्श वोल्ट मीटर पूछता है दोस्तों, आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है दोस्तों, आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है तो दोस्तों आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध अनंत होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर दोस्तों इसका number C number right answer हो जाएगा अनंत, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न कहता है दोस्तों, आदर्श ए मीटर, दोस्तों ए मीटर, आदर्श ए मीटर का प्रतिरोध होता है, आदर्श ए मीटर का प्रतिरोध होता है दोस्तों तो शून्य होता है। ऑप्शन नंबर तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा शून्य। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों, ए मीटर, सिर्फ दोस्तों यहाँ पर ए मीटर पूछता है दोस्तों, इसे पिछली प्रश्न दोस्तों आदर्श लगा हुआ था दोस्तों, यहाँ सिर्फ पूछता है ए मीटर का प्रतिरोध होता है, ए मीटर का प्रतिरोध होता है दोस्तों, ए मीटर का प्रतिरोध दोस्तों बहुत कम होता है, ठीक है। ए मीटर का प्रतिरोध होता है दोस्तों बहुत कम होता है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपसे ये भी पूछ सकता है दोस्तों वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है तो दोस्तों बहुत अधिक होता है, ए मीटर का प्रतिरोध होता है तो बहुत कम होता है, और वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है तो बहुत अधिक होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है किसी चालक के संवहन वेग वीडी तथा आरोपित विद्युत क्षेत्र ई के बीच संबंध होता है। तो दोस्तों बताइए किसी चालक के संवहन वेग तथा विद्युत क्षेत्र के बीच संबंध होता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वीडी समानुपाती ई, ठीक है। ऑप्शन नंबर दोस्तों बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, वीडी समानुपाती ई। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। तो दोस्तों आपका अगला प्रश्न है दोस्तों किलोवाट घंटा मात्रक है। दोस्तों किलोवाट घंटा किसका मात्रक है, तो ऊर्जा का मात्रक है। ऑप्शन नंबर तो, तो दोस्तों इसका C B number right answer हो जाएगा ऊर्जा का। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों और आज का लास्ट क्वेश्चन है, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का विद्युत प्रतिरोध है। एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का विद्युत प्रतिरोध होता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पचास हजार ओम, ठीक है, पचास हजार ओम। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर दोस्तों प्लीज़ दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों मैं फिर से सत्ताईस तक को क्वेश्चन बना चुका हूँ, सत्ताईस नंबर तक। तो दो-, दोस्तों मैं अगली वीडियो में दोस्तों अट्ठाईसवां प्रश्न से शुरू करूंगा, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग सभी क्वेश्चन को याद करते जाइए दोस्तों, आपको एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा एग्जाम में दोस्तों, एक भी प्रश्न। प्लीज़ जितना भी क्वेश्चन बनाता हूँ प्लीज़ आप लोग याद करते जाइए। चलिए आज की इस वीडियो का यहीं पर एंड करते हैं। जय हिंद, जय भारत।